निकले भी हैं और निकल भी रहे हैं। बहुत ही सर ने अपना कीमती समय निकाल के आए हैं इस संस्थान में और कुछ आप लोग लाभ लें सर से। और हम चाहेंगे कि सर जो है इस संस्थान से अपने समय इसी प्रकार का निकाल के, थोड़ा सा समय निकाल के बच्चों को मार्गदर्शन दें तो हमको लगता है कि काफ़ी यहाँ के बच्चे सफल और होंगे। इसी के साथ तालियों से मैं स्वागत करिए सर को और सर आपको मार्गदर्शन।
Thank you Vilas ji. Okay. सभी सफल अभ्यर्थियों को मेरी शुभकामनाएं शुभकामनाएँ और बधाइयाँ। देखिए, ऐसा है कि मैं आप लोगों को पहले बता दूँ कि मुझे बिहार के बीपीएससी का कोई अनुभव नहीं। मैं उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। सिविल सर्विसेज में मैंने तीन बार एग्जामिनेशन में इंटरव्यू दिया और यूपी का पीएससी जो होता है, यहाँ बीपीएससी के बराबर, वहाँ एक बार इंटरव्यू दिया। तीन बार मेरा सिलेक्शन हुआ और मैं IPS की नौकरी कर रहा हूँ उन्नीस सौ छियानवे से। तो छब्बीसवां साल मेरा नौकरी का चल रहा है। यहाँ के बारे में जानकारी नहीं है, इसलिए मैं आपको बीपीएससी के बारे में कुछ भी नहीं बता पाऊँगा। जो भी बताऊँगा वो ऐसे अनुभव बताऊँगा जो या तो यूपीएससी के हैं या फिर हम लोग जो आपस में मिलते जुलते हैं और जितने भी सीनियर ऑफिसर्स, पॉलिटिशियंस जो भी कह लीजिए, उन सबसे हमारा जो इंटरेक्शन होता है उस पर। आपको जो प्रश्न होगा वो पूछिएगा तो मैं उसके बारे में फिर बाद में आपको बताऊँगा, बट मैं पहले कुछ अपनी जनरल बातें आपको बता दूँ। सबसे पहले जो आपको तैयारी करना है तो इसमें अगर ग्रुप स्टडी दो तीन चार लोगों की होती है तो वो सबसे अच्छी होती है। ग्रुप स्टडी में आपको जिस टॉपिक को आप पढ़ रहे हैं उसका थॉरो नॉलेज करना, और कहीं कोई आप रजिस्टर बना लीजिए या कोई पेपर सीट बना लीजिए जिसमें एक टॉपिक के बारे में एक पेज या दो पेज में आप बना लीजिए। उससे ये रहेगा और थोड़ी जगह छोड़िएगा कि आप उसे जब दोबारा रिपीट करेंगे, रिवाइज करेंगे तो कम समय में वो हो जाएगा। और इस बीच में अगर कोई नया डेवलपमेंट हुआ तो जो जगह छूटा हुआ है उसमें आप इंसर्ट कर देंगे। तो बाद में जब आपका इंटरव्यू पास में आना होगा तो उस टाइम में कम समय में आप ज़्यादा चीज़ों को रिवाइज कर पाएँगे। दूसरा चीज़ यह है कि आप अपने घर में एक कोई शीशा लगा लीजिए। आदमी के पूरे बॉडी को देखने के लिए लंबाई का आधा शीशा होना चाहिए, यह फिजिक्स बोलता है। तो आप भी अपना आधा शीशा लगा लीजिए जिसमें आपका पैर से लेकर के सिर तक नजर आवे, उसके सामने खड़े हो जाइए और जिस भी टॉपिक को आपने पढ़ा है उसे बीच बीच में बोलिए।
जस्ट कि सामने में आपके कोई बैठा हुआ है, उसे आप पढ़ा रहे हैं, बता रहे हैं, जो भी कह लीजिए, बट नॉट अकॉर्डिंग टू जो सारी चीजें चल रही हैं किताब की, किनके अनुसार उसके अनुसार नहीं, बस किसी भी टॉपिक के बारे में कुछ दिन आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या चीज हो रही है। एक चीज और बता दूं कि बोली, ज्यादातर लोग मुझे लगता है कि हिंदी बोलते होंगे, तो हिंदी बोलने का मतलब आपको शुद्ध हिंदी बोलने की बात आएगी। कोई मगही बोल रहा है, कोई मैथिली बोल रहा है, कोई अंगिका बोल रहा है, ये सब चीज इंटरव्यू में आपको नहीं चलेगा। आपको स्टैंडर्ड हिंदी जो है वो बोलना होगा। तो आपके रोज के जो संपर्क हैं, ये मैं आपको बता रहा हूं, जब मैंने भी पहली बार इंटरव्यू दिया था, मैं अवध क्षेत्र का हूं, तो हम लोग अवधी में बात करते थे। तो शुरुआत में जब स्विच ओवर करना शुरू किए कि सिर्फ हिंदी में बोलें तो बहुत कठिनाई होती थी, इसलिए कि रोज की आदत वही पड़ी हुई है। तो जब आप हिंदी बोलिएगा तो या तो उसका शब्द घुस जाएगा या उसका सेंटेंस घुस जाएगा। इसे आज से बंद कर दीजिए, ये और भविष्य के लिए सब दिन के लिए बंद कर दीजिए। माँ बाप से मिलिएगा तो अलग बात कर लीजिएगा, बट जो भी आपका समकक्ष है, जो तैयारी कर रहा है, पढ़ाई कर रहा है, उससे जो बात करनी है आप हिंदी में बात कीजिए और शुद्ध हिंदी में बात कीजिए। अगर कोई इंग्लिश मीडियम का है तो वो इंग्लिश में बात करे। कितने लोग इंग्लिश मीडियम के हैं मुझे नहीं मालूम है, और मैं ये भी नहीं जानता हूँ कितने लोग अपीयर होते हैं, बट इंग्लिश मीडियम के अगर हैं तो आप इंग्लिश में बात कीजिए। कुछ दिन ये शीशे के सामने प्रैक्टिस करने के बाद आज के समय में हर किसी के पास में वीडियो कैमरा वाला फोन है। फाइव मिनट्स टू टेन मिनट्स का आप अपना रिकॉर्डिंग कीजिए। कोई आदमी प्रेजेंट नहीं हो, किसी प्रकार की आवाज नहीं हो, सामने में ऑन करके लगा दीजिए, आप अपना बोलते चले जाइए। फिर उसको सुनिए, देखिए कि आप कैसे बात कर रहे हैं और बात करने के दौरान क्या आपको फंबलिंग हो रही है, आपके उच्चारण सही निकल रहे हैं, आपकी भाषा बोली सही निकल रही है, या उसमें कोई कठिनाई हो रही, या अननेसेसरी मूवमेंट ऑफ बॉडी ये हो रहा है कि नहीं, ये आपको बहुत जरूरत होती है। तो ये तो आपके जनरल प्रैक्टिस की चीजें हैं। टॉपिक्स आपको हर क्षेत्र के जो करंट में हो रहे हैं वो आने चाहिए। सब्जेक्ट पर नॉर्मली कम ही पूछा जाता है इंटरव्यू के टाइम में, लेकिन कभी-कभार कुछ सब्जेक्ट के बारे में भी पूछा जाता है, तो जानकारी रखनी आपको होगी। क्षेत्र के बारे में, गांव के बारे में, आपको अपने नाम के बारे में इसकी जानकारी चाहिए और अधूरी जानकारी नहीं चाहिए, इतना जान लीजिए आप।
अधूरी जानकारी का मतलब जैसे अब नाटो का जो शब्द चला, नाटो के बारे में आप लोग अलग अलग आदमी अलग अलग बात कर रहे हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप नाटो का जो फुल फॉर्म है वो जानिए। What is NATO फिर नाटो में कितने लोग हैं, कौन सी तरह की कंट्री है, उनका ऑब्जेक्टिव क्या? ये आपको मालूम। ये जस्ट मैं पिकअप कर लिया जो उन्होंने बताया और बाकी कुछ नहीं। आपको हर चीज़ से रोज पिकअप करना है, कहाँ क्या चल रहा है। एक डिस्ट्रैक्शन से दूर रहने की बात आपको करूँगा। सोशल मीडिया बहुत बड़ा डिस्ट्रैक्शन। अगर आप व्हाट्सएप पर बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, फेसबुक पर बहुत ज़्यादा चल रहे हैं तो बंद कर दीजिए। एकदम साफ़ बात करता हूँ। फेसबुक पर या व्हाट्सएप पर सिर्फ़ वही इंटरेक्शन आपका होना चाहिए जो आपके इंटरव्यू की तैयारी से रिलेटेड हो। अखबार पढ़ने का एक तरीका होता है। अब इस गली में चोरी हो गई, उस गली में चार आदमी को पीट दिया, किसी का मर्डर हो गया this is useless for you people so far as interview concern किसी का मर्डर हो गया इंटरव्यू में नहीं आने वाला। Unless and until it is a law and order situation law and order की सिचुएशन होगी कम्युनल सिचुएशन होगी, तब आपसे बात किया जा सकता है कि भाई इस पर आपकी राय क्या है, और अगर आपको वहाँ पर भेज दिया जाए पोस्ट कर दिया जाए तो how will you deal it तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसमें आप अपना ध्यान रखिए, लेकिन मीडिया चाहे वो प्रिंट की हो, इलेक्ट्रॉनिक की हो, इन सबसे जरा दूरी बनाइए। फ़िल्म देखने के लिए मैं मना नहीं करूँगा, बट लिमिटेड टाइम। देखिए आप कितना समय दे सकते हैं। आधे घंटे आप दे सकते हैं, एक घंटे दे सकते हैं, या सात दिन में, दस दिन में एक फ़िल्म पूरी देखना चाहते हैं, जैसा भी करना चाहते हैं आपको मैनेजमेंट करना है टाइम का। तो टाइम मैनेजमेंट आपके लिए है। अगर आपका 20 मई को इंटरव्यू है तो 20 मई तक का ही समय है, 20 के बाद का कुछ नहीं, उसके बाद का बेकार, अगली बार के लिए वो काम होगा। तो जो भी आपका समय है उस समय का उपयोग कीजिए, और जितनी अच्छी तैयारी आपकी होगी ग्रुप डिस्कशन में, उतनी अच्छी तैयारी ना तो आपको सिंगल होगी और ना ही किसी मॉक इंटरव्यू में होगी। ठीक? हर आदमी की अपनी व्यक्तिगत पर्सनालिटी है जो दूसरे से मैच नहीं करती। मैं पारसनाथ हूँ, मैं दूसरा नहीं हो सकता। आप दूसरे हैं, आप पारसनाथ नहीं बन सकते। तो सबके अपने अपने पर्सनालिटी होते हैं, वो नहीं। जब आप कहीं भी मॉक इंटरव्यू के लिए जाते हैं, यहाँ आते हैं या कहीं भी जाते हैं, मुझे उसमें ये कहना है कि जो सजेशंस दिए जाते हैं आपके इंटरव्यू के बाद, सपोज कीजिए कि वो आपके बेसिक नेचर के अगेंस्ट हैं, डोंट एक्सेप्ट.
अगर मेरा पूरब जाने का है, मेरी सारी विचारधारा, सारी चीज पूरब जाने की है, कोई बोलता है आप पश्चिम चले जाइए, बिल्कुल मत करिए, it is not required. Interview में बेसिकली किसी भी प्रश्न का तार्किक जवाब होना, आप जो चीज कहते हैं वो किस आधार पर कहते हैं, क्या तर्क है उसके पीछे। अब जैसे रशिया और यूक्रेन लड़ रहा है तो पूछा जाएगा भाई भारत पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, पॉजिटिव क्या निगेटिव क्या, तो आपको अब मालूम होना चाहिए कि उस युद्ध का हमारी इकोनॉमी पर क्या असर हो सकता है, पॉजिटिव भी क्या हो सकता है, निगेटिव भी क्या हो सकता है, और उसके आधार पर आप काम करिए। हिंद इसमें अखबार में मैं देखता हूं और मैं आपको बताऊं कि दो प्रकार की आर्टिकल आती है। एक आर्टिकल ऐसी आती है जो कंप्लीट नेगेटिव चीजें लिखी रहती हैं, जो भी चीजें हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि वो गलत लिखते हैं, वो फैक्ट को प्रस्तुत करते हैं, आंकड़ों को प्रस्तुत करते हैं, बट उनका जो थॉट प्रोसेस है वो नेगेटिव साइड में है। दूसरे लोग उसी चीज को डाटा वही प्रस्तुत करेंगे लेकिन पॉजिटिव साइड में। अब जैसे इसी सरकार की बात अगर आप कीजिए, लड़कियों को साइकिल की, पोशाक की और बाकी सारी चीजों की स्कीम चलाई गई, आज भी चल रही। इसका आज इम्पैक्ट आपको बहुत नजर आता है कि क्या पॉजिटिव है क्या नेगेटिव है, लेकिन जिस समय ये चालू की गई थी बहुत से लोग इसके खिलाफ में थे। कोई ऐसी चीज नहीं है जिसका सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव इम्पैक्ट हो या सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव इम्पैक्ट हो। हर चीज में दोनों इम्पैक्ट होता है। वे करना है कि किसमें पॉजिटिव ज्यादा है किसमें नेगेटिव कम। जिसमें पॉजिटिव ज्यादा है वो रास्ता अपनाइए। अब entry into room, interview room, अगर जिसने पहले देखा होगा उसके बारे में तो मुझे नहीं कुछ कहना, वो जानता होगा, बट ये चीज जानिए। First of all you seek the permission to enter. Sir may I come in, या हिंदी में अगर आप बोलना चाहते हैं तो इसी को जैसे भी, क्या मैं कृपया आ सकता हूँ, श्रीमान कृपया आ सकता हूँ, जो भी शब्द है पहले से फ्रेम कर लीजिए, बोल करके, जो मैंने शीशा के सामने बोला ना, प्रैक्टिस करके एकदम रट चाहिए। सर्टेन चीजें हैं जो आपको रट जानी होती कि आप अंधेरे में कीजिएगा उजाले में कीजिएगा वही चीज होगा, उसमें गलती नहीं होगी। नहीं पता लगा कि आप तैयार नहीं बैठे हुए हैं तो पहली ही चीज में गड़बड़ी हो गई। दूसरा चीज, कुर्सी के पास पहुंचिए तो तब तक नहीं बैठिए जब तक आपको बैठने के लिए कहा नहीं जाए। Whenever you are asked to sit, आप बैठिए। कुर्सी पर बैठते समय ध्यान रखिए कि ज्यादा आवाज नहीं करे, खड़बड़ नहीं हो। अब आप एक तरफ बैठ गए, कुर्सी लुढ़क गई। These are basic things that you have to maintain, that you have to practice in your house. अगर आप पहली बार दूसरी बार <laughs> दे रहे हैं इंटरव्यू या बैठ गए तो उसके बाद बहुत से लोगों की आदत रहती है कुर्सी बड़ा पीछे जरा आगे खींच लेते हैं।
ठीक है, हम लोग अपने ऑफिस में देखते हैं, सामने में मेरे चेयर के बाद में टेबल, टेबल के पीछे में कुर्सी। बहुत से विजिटर ऐसे होते हैं वो वहां पर बैठना नहीं चाहते हैं जहाँ कुर्सी है, वो कुर्सी लेके आगे आते हैं। This is not done, these are the bad. तो इसको आपको नहीं करना। Thank you जरूर बोलिए जब बैठने की बात होती है, और बैठ करके या बैठते समय चाहे जब। हर इंटरव्यू का बेसिक रूल यही होता है, दो तीन प्रश्न आपको सामान्य करने के लिए पूछे जाएंगे, चाहे जो हो सकता, आपके बारे में हो सकता है, आपके एजुकेशनल बैकग्राउंड के बारे में हो सकता है, आपके डिस्ट्रिक्ट के बारे में हो सकता है, आपके हॉबी अगर आपने कोई दे रखी है हॉबी के बारे में, हॉबी जो लोग लिखेंगे हॉबी के बारे में भाई बढ़िया से जानते रहिएगा, बिना जाने हॉबी मत लिखिएगा, ब्लैंक छोड़ दीजिएगा, अच्छी बात चलेगी, लेकिन लिख दिए कि फुटबॉल, ठीक। अब फुटबॉल में चार सवाल पूछ दिया तो मालूम ही नहीं है कि भाई ये कौन खिलाड़ी या ये कौन सी टीम, ये कौन सा कंट्री या उससे संबंधित ट्रॉफी या इंटरनेशनल फीफा है कि नहीं है। तो एनीथिंग जो आप करें, बागवानी का लगा लीजिए अगर आप बागवानी करना जानते हैं, म्यूजिक के बारे में अगर आपका इंटरेस्ट है, इसके बारे में आपको नॉलेज हो, जानकारी हो, वही लिखिए। If you don't have anything don't write anything, ठीक। तो प्रश्नों के बारे में फिर उसके बाद में विभिन्न प्रकार की चीजें आएंगी, जैसे जैसे आपको प्रश्न आएंगे आपको उसी हिसाब से तार्किक जवाब देना, और तार्किक जवाब में वो आपको इतना तैयार रहिए, हर प्रश्न का दोनों मैंने बताया पॉजिटिव निगेटिव इम्पैक्ट होगा। आप जो चीज कहिएगा हो सकता है उसके उल्टे भी वो कहा जाए कि भाई ये चीज तो आप बोल रहे हैं, इसका ये भी तो होता है, तो then you have to defend your view. जो आपने पक्ष लिया उसको आपको डिफेंड करना होगा। और ये कूद फांद मत करिएगा कि एक बार बोले कि नहीं सर अभी तो ये बड़ा नुकसानदेह है, अगली बार बोल दिए नहीं नहीं आप बोल रहे हैं तो फायदे की चीज है। <laughs> डोंट नो, इंटरव्यूअर कोई भी हो, आपने जिस पक्ष को रखा तार्किक रूप से अगर रखा तो स्टिक टू it, आपका कुछ नुकसान नहीं होने वाला। और जितनी भी देर चले, यहाँ तो मालूम नहीं मुझे कि कितना देर चलता है, हम लोगों का जो इंटरव्यू होता है यूपीएससी में, बीपी, हाँ यूपीएससी में वो 20 मिनट्स टू 35 मिनट्स नॉर्मल चलता है। इससे कम एबनॉर्मल है, इससे ज़्यादा एबनॉर्मल। तो वहाँ पर यही रहता है कि हर कोई आधे घंटे के लिए तैयार रहता है कि आधे घंटे आपसे गप चलेगी। और बहुत ऐसा नहीं होता है कि एग्रेसिव कुछ चीज़ है वहाँ, एग्रेसिव कुछ नहीं। बेसिकली हम लोगों का जो प्रेशर है घर का, अपना, सोसाइटी का, जो भी कह लीजिए, उसके कारण से दिक्कत ज़्यादा होती है। और इस सिस्टम में यही है, अगर आप सिलेक्ट हो गए तो पार हो गए तो नौकरी मिल गई, और फेल हो गए तो जीरो, फिर से तैयारी कीजिए।
इस कारण से थोड़ा रहता है तो प्रेशर ज़्यादा ज़्यादा नहीं बनाइएगा। आखिरी के दिन में सोने का ज़रूर है। बहुत से लोगों को अब चाहे वो प्रेशर के बाद हो या एंजाइटी हो या जो भी कारण हो, नींद नहीं आती। नींद नहीं आएगी, गारंटी मान के चलिए कि आपका इंटरव्यू खराब होगा। आपको अपने शरीर को, अपने स्वास्थ्य को ध्यान में रख के काम करना। तो जो नॉर्मल टाइम है, उस नॉर्मल टाइम पर सो जाइए। हर किसी का जिसका जो भी हो टाइमिंग, कोई दो बजे रात में सोता है, कोई दस बजे रात में सोता है। जब सोते हैं सभी सोइए, but minimum sleep six to seven hours ज़रूर होना चाहिए। ये सब चीज़ें अगर नहीं होंगी तो आपको घुमाती रहेंगी और आप परेशान रहिएगा। एंड होने पर अगेन आपको thank you बोलना है, कितना भी गंदा आपका इंटरव्यू जाए, ठीक, फिर भी आपको thank you बोलना है। और जो बोला गया ना मुस्कुराते हुए, कोशिश यही कीजिए कि अपनी पर्सनालिटी में आज से लेकर के इंटरव्यू तक ऐसा रखिए कि कोई चीज़ कहिए तो थोड़ा सा हल्का सा मुस्कुराहट हो, वहाँ खखा खखा के हंसना नहीं है। <laughs> ठीक है ना, ये सब बुरी चीजें हैं। अच्छी और बुरी की लाइन हर जगह लाइन खींची हुई, मतलब you can give smile but you can't ठट्ठा मार करके नहीं, हा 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 हा, this is not done. कितना भी वो हँसी की बात करें, आप थोड़ा सा हँसी करके या थोड़ा सा मुस्कुरा करके शांत रखना है। ये सब कंट्रोल करना है, आपको आना है, सीखना है। जिसको आता है अच्छी बात है, नहीं आता है तो then you have a time, जो भी दस दिन बीस दिन एक महीना डेढ़ महीना है उसमें अपना करिए। और उस टाइम, हाँ एक चीज़ और भूल गया मैं कि जब आप इंटरव्यू देते हैं तो इंटरव्यूअर से आपका आई कांटेक्ट जरूरी है कि जिस आदमी से प्रश्न हो रहा, वो यहाँ कितना पाँच लोग बैठ रहा है, चार या पाँच लोग जो भी बैठते हैं, कभी कोई पूछेगा कभी कोई पूछेगा, और एक ही प्रश्न पर हो सकता है दो दो लोग भी पूछें, एक ने कुछ पूछा दूसरे ने सप्लीमेंट्री मार दिया। तो जो पूछ रहा है जिससे बात चल रही है उसे देखिए, दूसरे को नहीं। तो जैसे जैसे स्विच करता है वैसे वैसे अपना गर्दन घुमाइए और आँख से देखिए। और बोलते समय जो शुरुआत में मैंने कहा था, संभव हो तो अपने हाथ नियंत्रित रखिए, हाथ से कुछ दाहिने बाएँ ऊपर नीचे किसी प्रकार का नहीं होना चाहिए। लैंग्वेज का एक पार्ट है, भाव भंगिमा लैंग्वेज का पार्ट है, बट अनावश्यक भाव भंगिमा नहीं, अनावश्यक गेस्चर्स नहीं। कि जैसे हम लोगों के यहाँ ज़्यादातर लोगों की आदत यही होती है, जब भी बोलना है तो कुछ न कुछ कह करके हाथ हिला करके बात जरूर होगी, वहाँ हाथ बाँध के आपको करना, हाथ बाँध के means you have to practice it right from beginning. अब अगर आपके कोई प्रश्न है तो मैं उसका जवाब दे सकता हूँ, बाकी इससे ज़्यादा जनरल चीज़ मुझे कुछ नहीं कहना।
Okay, thank you.